जमाद इसलामी पाकिस्तान के जेर इहतिमाम बजली बलू और टेकसिस के खलाफ इसलाम आबाद में होने वाले इहतिजाजी धरना में सद्र नेशनल लेबर फेडरेशन फैसल आबाद और मरकजी सिकर्टरी जनरल पासबान रक्षा, टेकसी ड्राइवर्स, यूनिन पंजाब मिया आजाज हुसैन सेंकडो कारकनो के हमरा इसलाम आबाद में पहुँचके, इस मौका पर रक्षा यूनिन के मरकजी सदर अयूब खां भी इनके हमरा थे महंगी बजली और टेकसिस के खलाफ जमायत इसलामी, पाकिस्तान के अमीर हाफिज नाईम रह्मान की काल पर पासबान रक्षा, टेकसी ड्राइवर्स, यूनिन पंजाब के मरकजी सिकर्टरी, जनरल मिया आजाज हुसैन की इसलाम आबाद में कारकनो के हमराह पुलीस से ब राउल पंडी से खबर शामिल करते हैं महंगी बजली और टेकसिस के खलाफ जमायत इसलामी, पाकिस्तान के अमीर हाफिज नाईम रह्मान की काल पर पासबान रक्षा, टेकसी ड्राइवर्स, यूनिन पंजाब और नेशनल लेबर फेडरेशन ड्वीजन, फैसल आबाद औ और राउल पंडी के हजारों, कारकनान मिया एजाज हुसैन और अयूब खां की क्यादत में मरी रोड लियाकत बाग और हाई वे रोड पहुँचने में काम्याब कुछ कारकनान डी चोक के करीब भी पहुँच चुके। एजाज हुसैन ने कहा कि के पीके में हुकूमत पी टी आई ने काफिलों को रोकने का हुक्म देकर हुकूमत की मदद की है। साबित हो गया कि तमाम सियासी पार्टियां एक पेज पर और दूसरी तरफ जमावत इसलामी और गरीब अवाम है। महंगी बजली और तेरा कस्म के टेक्सों की वसूली हुकूमती गुंडा गरती है जिसे बरदाश्ट नहीं किया जाएगा। बजली बल गरीब अवाम के लिए मौत के फेंदे बन गे हैं। अवाम को अकेला नहीं छोड़ सकते। हमेशा जमायत इसलामी ने कौम की नमाइंदगी की है और मुश्किल वक्त में गरीब अवाम का साथ दिया। मौजूदा हुकूमती इतिहाद ने गरीब अवाम को खून के आंसू रला दिये हैं। अब हुकूमत अवाम को रिलीफ देगी या घर जाएगी। हाफिज नईमर्रह्मान की क्यादत में हुकूमत की जालमाना पालिसियों का खात्मा होगा। गौम जमायत इसलामी की हम रुकाब बन जाए। ये जंग जमायत इसलामी की नहीं बलकि पूरी गौम की जंग है। लहजा आगे बढ़ें जालिम हुकमरानों से अपना हक छीन ले।